मोदी जी के मित्र है पार्लमंट में मुझे कहा आप देखिए पार्लमंट में मुझे कहा कि पार्लमंट में मैं अदानी और अंबानी का नाम नहीं ले सकता तो मैंने गाँ ठीक है नाम नहीं ले सकता तो कुछ तो कहना पड़ेगा तो A1, A2 नाम दिया मैंने उनको हम दो, हमारे दो नरेंद्र मोधी, अमिच्छा, अमबानी, अदानी इनकी सरकार चल रही है और अगर कोई छोटा काम करता है मज़दूरी करता है छोटा बिजनस चलाता है होटल चलाता है, टूरिसम का बिजनस चलाता है तो उसके लिए नरेंद्र मोधी जी GST लाते हैं नोट बंदी कराते हैं और बैंक के दर्वाजे बंद कर देते हैं और पूरी की पूरी सरकार इन दो अरब पतियों के लिए चलाई जा रही है ये मैं आपको कहता हूँ कि अगर आप देखेंगे तो ये जो आप से स्टेटूट छीना गया है इसका भी लक्ष उन्ही दो अरब पतियों की मदद करने का है और जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं जो वियापारी हैं जो इस प्रदेश को इस देश को रोजगार देते हैं चाहिए वो टूरिजम की बात हो हैंडी क्राफ्स की बात हो उन सब को ये दबा कर रखते हैं जो हालत देश में है उससे खराब हालत जम्मू कश्मीर में है देश से जादा बेरोजगारी यहां जम्मू कश्मीर में और ये उल्टी सीधी बात करते हैं कभी नरेंद्र मोदी समुदर के नीचे चले जाते हैं कभी हवाई जहाज में उड़ते हैं कभी किसी नेता से गले लग जाते हैं मगर बेरोजगारी के बारे में इन्होंने कुछ नहीं किया है तो यहां हमारे एक युवाई नेता हैं एक बात मान कर चलो यहां पर कॉंग्रेस पार्टी की अलायन्स की सरकार आ रही है यह निश्चित है यह होने जा रहा है और हमारा पहला काम हमने नैशनल मैनिफेस्टों में कहा और मैं यहां भी कह रहा हूं जो भी सरकारी वेकंसीज हैं, उनको हम भरेंगे, और एज को हम 40 साल तक एक्स्टेंट कर देंगे. जो डेली वेज का काम करते हैं, उनको हम रेगिलराइज करेंगे, पर्मनेंट करेंगे, और उनकी जो आमदनी हैं, उसको हम बढ़ाएंगे. मगर हमारा लक्ष होगा, कि हम सब को लेकर एक साथ मिलकर, जमू कश्मीर की सरकार चलाएं, सब की रिस्पेक्ट हो, सब को एक साथ लेकर हम चलें, और जैसे मैंने देश में, वहाँ, बाकी देश में कहा, भारत जोड़ो यात्रा में, हर स्टेट में कहा, नफरत को मिटाना है, जहां भी ये नफरत की दुकान खोलेंगे, जहां भी ये नफरत फैलाएंगे, वहाँ हम महबत की दुकान खोलेंगे. आखरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, इतनी सुन्दर जगा है, चुनाओ के बाद मुझे यहां आना पड़ेगा. और ये, ये, जो आपने, वकार जी, वकार जी कर्रा साथ, ये आपने जो मेरा, 45 मिनट का प्रोग्राम यहां बनाया है, ये आपने मुझे ठग लिया, यहां पे कम से कम, एक दिन, दो दिन, तीन दिन का प्रोग्राम बनना चाहिए. मुझे ऐसी जगा, देखने को नहीं मिलती है, ऐसे, प्यारे लोग, कम से कम, कम से कम, यहां मुझे दो तीन दिन के लिए लाईए, और यहां गुमाईए. पाँच मिनट, दस मिनट जितना चाहते हो, कोई प्रोब्लम ने है. तो, तो आपने देखा होगा, पहले कहा, कि नरेंद्र मोदी को, बीजेपी को कोई हरा नहीं सकता. नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, बहिया, मेरी डाइरेक्ट लाइन है, भगवान से मैं डाइरेक्ट बात करता हूँ. और वो भी देश की मीटिया को बोल रहे हैं, अगर कॉंग्रेस पार्टी का कोई आए मेरे पास, जैसे करना सब आए, या वकार आए और कहें कि बहिया, मैं डाइरेक्ट ली भगवान से बात करता हूँ, मैं उन्हें कहूंगा भईया, ऐसे करो, आप ये बात बाहर मत गलती से बोल देना, नुकसान हो जाएगा, लोग पता नहीं क्या कहेंगे, मगर नहीं, देश का प्रधान मंत्री जा सकता है, कह सकता है, भईया, मैं नॉन ब प्रधा हुए, मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ, मैं डाइरेक्ट भगवान से बात करता हूँ, और इस चुनाव में भगवान ने नरेंद्रमोदी को डाइरेक्ट मेसिज दे दिया, कि भईया, आपको लगता है कि आप भगवान से बात करते हो, मगर भगवान आम जनता से बात करता है, और भगवान आम जनता की राय को सुनकर काम करता है, तो हमने नरेंद्र मोदी को साइकोलोजिकली उड़ा दिया है मैं आपको बता रहा हूं मैं पारलोमें बैठता हूं उनके सामने पारलोमें में बैठता हूं पूरी कॉन्फिटेंस गायब हो गई उनकी इंडिया गटबंधन खड़ा हो गया एक साथ मिलकर हम लड़े पूरी की पूरी कॉन्फिडेंस इंदुस्तान के प्रदान मंत्री की गाइब हो गई है आप मुझे बताओगा आप देखो उन्होंने पहले कहा कि जाती जनगर्ना नहीं होगा हमने कहा जाती जनगर्ना होगा अब RSS के लोग कह रहे हैं भहिया जाती जनगर्ना सःई बात है फिर उन्होंने कहा कि हम लैटरल एंट्री से बाहर के लोगों को सरकार में लाना चाछते हैं हमने कहा ऐसे नहीं होगा पारलमंन में बात उठाई थोड़ा सा दबाव डाला BJP को लोग कहते हैं नहीं भाई या लैटरिल एंट्री नहीं होगी तो अब एक बात समझ लो अब नरेंद्र मोधी हिंदुस्तान की जनता से डरते हैं और अब बस थोड़ा सा समय बचाए नरेंद्र मोधी BJP इनको हम सरकाय से हटा देंगे मगर हम हम चाहते हैं कि देश में भाईचारा हो सब की रिस्पेक्ट हो एक दूसरे के साथ इस्जत से बात हो जो कमजोर लोग है चाहे वो किसान है मजदूर है चोटा बिजनिस चलाने वाले लोग है उनको लगे कि इस देश में हमारी भी भागिदारी है बैंक के दर्वाजे हमारे लिए खुले है करजा माफ हमारा भी होता है और सिर्फ देश दो-तीन लोगों को लिए नहीं चलता है यह हम चाहते हैं और यही काम यही काम हम जमू कश्मीर में शुरू करेंगे और और कुछी समय में आप देख ले न यहाँ पे यह आप वकार जी यहाँ पे चुन कर जाएंगे आप जिताओगे इनको हमारी सरकार बनेगी और यह आपके लिए पूरे दिल से दम लगाकर आपके लिए काम करेंगे वकार जी यह आप मुझे एक वाइदा करो कि यहाँ पे आप मुझे एक दो दिन के लिए लाओगे और यहाँ के लोगों से मतलब अच्छी तरह जैसे ऐसे नहीं मगर अच्छी तरह मिलाओगे और गूल के अरिया में मुझे वहाँ पे ले जाओगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतने प्यार से मेरा स्वागत किया धन्यवाद नमस्कार जहन शुक्रिया शुक्रिया रहूल गादीर रहूल जी आगे बढ़ो रहूल जी आगे बढ़ो रहुल की अगे बना जीत हमारी जीत हमारी शुक्रिया ख़दाप जीत हमारी